है जहां बड़ा रेल हादसा हुआ था।
Shri Jyotiraditya M Scindia,
मैं
मैं ज्योतिरादित्य माधवराव सिंधिया ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं ज्योतिरादित्य माधवराव सिंधिया ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
ज्योतिरादित्य सिंधिया, ये जो नाम आगे लगा हुआ है, न सिर्फ मध्य प्रदेश, पूरे देश की सियासत में ये नाम, वजह ये कि रिश्तेदारी सिर्फ राजसी परिवारों में करते हैं। मध्य प्रदेश की राजनीति का न सिर्फ Power centre बल्कि केंद्र भी।
Shri Bhupendra Yadav.
मैं
मैं भूपेंद्र यादव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं भूपेंद्र यादव ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्य के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
भूपेंद्र यादव ने शपथ ली कैबिनेट मंत्री पद की। पिछली कैबिनेट में भी मंत्रालय संभाल रहे थे। अलवर से सांसद हैं भूपेंद्र यादव और एक बार फिर मोदी कैबिनेट का हिस्सा बने हैं। सिलसिलेवार तरीके से यहां अभिवादन कर स्वीकार करते हुए आप देख सकते हैं नितिन गडकरी।
श्री गजेंद्र सिंह शेखावत,
मैं
मैं गजेंद्र सिंह शेखावत ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं।
मैं गजेंद्र सिंह शेखावत ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से राजनीति की शुरुआत गजेंद्र सिंह शेखावत ने की। सोशल मीडिया पर अच्छी पकड़ रखते हैं। पिछली बार जल शक्ति मंत्रालय संभाल रहे थे और एक बार फिर कैबिनेट का हिस्सा बने हैं गजेंद्र सिंह शेखावत। छप्पन साल की उम्र और कांग्रेस के करण सिंह उचारणा को सवा लाख वोटों से मात दी।
श्रीमती अन्नपूर्णा देवी,
मैं
मैं अन्नपूर्णा देवी ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगी। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगी।
मैं
मैं अन्नपूर्णा देवी ईश्वर की शपथ लेती हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि मेरे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी।
दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी में शामिल हुई अन्नपूर्णा देवी पिछले कार्यकाल में भी मोदी कैबिनेट का हिस्सा रही हैं। पति आर जे डी की राजनीति करते रहे, दस साल तक विधायक भी रही और कोडरमा से दूसरी बार सांसद बनी हैं अन्नपूर्णा देवी और एक बार फिर मोदी कैबिनेट का हिस्सा बनी है।
श्री किरेन रिजिजू।
मैं
मैं किरण रिजिजू ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं किरण रिजिजू ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार में लिया जा लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
प्रदेश से तीसरी बार सांसद बने हैं किरण रिजिजू। अर्थ साइंस मंत्रालय पिछली बार संभाल रहे थे, कानून मंत्रालय का अनुभव भी है और एक बार फिर टीम मोदी का हिस्सा बने हैं। पैंतालीस साल की उम्र और अच्छी हिंदी, सरकार के पक्ष को मजबूती के साथ रखने के लिए जाने जाते रहे हैं किरण रिजिजू।
Shri Hardeep Singh Puri.
I
I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law, without fear or favor, affection or ill will.
I
I, Hardeep Singh Puri, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as such minister.
तो फॉरेन सर्विसेज के उन्नीस सौ चौहत्तर बैच के अधिकारी रहे हरदीप पुरी, सिख समाज का एक बड़ा चेहरा, राज्यसभा के सांसद हैं उत्तर प्रदेश से, पिछली बार भी मंत्री रहे और एक बार फिर टीम मोदी का हिस्सा बने हैं। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय, आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय को संभाल चुके हैं हरदीप पुरी। राष्ट्रीय सुरक्षा और आतंकवाद निरोधक मामलों के एक्सपर्ट हैं।
Doctor Mansukh Mandaviya.
मैं
मैं डॉक्टर मनसुख मांडविया ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं डॉक्टर मनसुख मांडविया ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप में संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
तो सबसे पढ़े लिखे मंत्रियों में से एक मनसुख मांडविया पिछली सरकार में भी मंत्री रहे, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय संभाला। कोविड के समय बेहतर हेल्थ मैनेजमेंट के लिए सुर्खियां बटोरी, पदयात्राओं के लिए जाने जाते हैं और नरेंद्र मोदी के बेहद करीबी चेहरों में से एक डॉक्टर मनसुख मांडविया।
Shri G Kishan Reddy.
मैं
मैं गंगापुरम किशन रेड्डी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं
मैं गंगापुरम किशन रेड्डी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों के तब के सिवाय जबकि ऐसी मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
लगातार दूसरी बार जीतकर सांसद बने जी किशन रेड्डी भी टीम मोदी का हिस्सा बने हैं। पिछली बार पर्यटन, संस्कृति और उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास विभाग के मंत्री रहे हैं और करीब पचास हजार के वोटों से जीतकर संसद पहुंचे हैं। तेलंगाना के सिकंदराबाद से जीतकर आए हैं और अब मोदी कैबिनेट, मोदी थ्री पॉइंट ओ का हिस्सा बने हैं।
श्री चिराग पासवान।
मैं
मैं चिराग पासवान ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं।
मैं चिराग पासवान ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा, उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
तो बड़े पर्दे का हीरो बनना था, लेकिन पिता की राजनीतिक सूझबूझ विरासत में मिली और अब तीसरी बार सांसद बने और अब टीम मोदी का हिस्सा। पिता ने कहा था कि बेटे ने ही कहा था नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता आगे और बढ़ेगी, इसीलिए एन डी ए का हिस्सा बने और अपनी पॉलिटिकल मैच्योरिटी का परिचय एक बार फिर इन चुनावों में चिराग पासवान ने दिया।
Shri C R Patil.